बहुत पुरानी बात है मिसमा नाम का एक गाउं था वहां एक गडीब मच्वारा रहता था वह रोज नदी किनारे मचलिया पकड़ने जाता और उसे बेजगर जो भी पैसा होता उस पैसों से अपनी पत्नी और बच्चों का पेट पालता था उस मच्वारे का एक नियम था वह नदी किनारे रोज जाता और नदी में सिर्फ चार बार ही जाल भेगता और जितनी भी मचलिया पकरी जाती उतने में ही शन्तुष्ट रहता एक दिन की बात है वह रोज की तरह सवेडे ही उठकर नदी किनारे चला जाता है और जब पहली बार जाल भेगता है और जब जाल को खीचता है तो उसे जाल बहुत ही भाड़ी लगा उसने समझा कि जरूर ही कोई भाड़ी और बहुत बड़ी मचली फसी होगी लेकिन जब वह जाल बाहर निकालता है तो उसमें एक गदहे की लास फसी हुई थी वह गदहे की लास को देख कर जलबुन गया लास के बोज के कारण उसका जाल भी जगह जगह फट गया फिर उसने गदहे को एक ओर रखा और दूसरी बार नदी में जाल फेका इस बार जाल खीचा दो उसमें सिर्फ मिटी और कीचर भड़ा मिला यह देख कर मच्छवारा रो रो कर कहने लगा मेरा दूरभागे तो देखो दो दो बार मैंने नदी में जाल डाला और मेरे हाथ कुछ भी न लगा मैं तो इस बेसे के अलावा और कोई बेविसाय जानता भी नहीं हूँ ऐसे कैसे मेरा गुजर बसर होगा फिर मच्वारा ने तीसरी बार जाल फेका तो इस बार भी दुरभागे ही हाथ लगा जाल में कंकर पत्थर और फलो की गुठलिया के अतिरिक्ट कुछ भी नहीं था यह देख कर मच्वारा जोर जोर से रोने पीटने लगा इतने में सवेरे का उजाला भी फैल गया था उसने भगवान का ध्यान ध़ड़ा और विनैपुर्वक बोला ही सर्वसक्तिमान दीन दयाल प्रभू तुम तो जानते ही हो कि मैं हर रोज सिर्व जार बार ही नदी में जाल फेकता हूँ आज तीन बार जाल फेक चुका हूँ और कुछ भी हाथ नहीं आया सारी मेहनत भी कार गई अब तुम ही कुछ ग्रीपा कर और नदी से मुझे कुछ दिलवा दे ताकि मेरा आज का गुजारा हो सके यह कहकर मचवारा ने चौथी बार जाल फेका और खीचा तो भारी लगा वह सोचने लगा इस बार तो जरूर ही मचलिया फसी होगी बड़ा जोर लगा कर उसे बाहर निकाला तो देखा कि उसमें एक पीतल की घड़े की सिवा और कुछ भी नहीं है उसने सोचा कि इसमें जरूर ही कोई बहु मुले रत न होगा फिर मचवारे ने मन में सोचा अगर यह खाली हुआ तो इसे बेच कर पैसे तो मिल ही जाएंगे जिससे आज का काम किसी तरह चल जाएगा फिर उसने चाकू निकाल कर घड़े का मुह खोला अब वह जाँक कर घड़े में देखने लगा तो वह देखता है कि घड़े से तो धुवा निकल रहा है वह आश्चड़े चकी थोकर देखने लगा कि क्या होता है घड़े में से धुवा निकल कर नदी के ऊपर आकास में फैल गया और कुछ ही देर में वह धुवा सिमट कर एक जगह आ गया और उसमें से एक बहुत बड़ा जीन निकला मच्छु वाड़ा घबडा कर भागने लगा लेकिन उसने सुना कि वह जीन हाथ उठा कर कह रहा है का उलंगन कभी नहीं करूंगा यह सुनकर मचुवारा अपना डड़ भूल गया और बोला अरे भूत तु क्या बग रहा है तू कौन है और मुझे ये बता कि तू इस घड़े में किस तरह बंद हुआ जीन ने गुस्से से देखकर कहा तू बड़ा बत तमीज है मुझे भूत कहता है मचुवारा बिगड़ कर बोला और कौन है तू तुझे भूत ना कहूं तो गधा कहूं क्या जीन ने फिर गुस्से में आगड़ कहा तेरे मड़ने में अब अधिक समय नहीं है मैं तुझे जल्दी ही माट डालूंगा इसलिए अपनी बक बक बंद कर और मुझे से बात ही करनी है तो जुवान संभाल के कर मचुवारा घबडाते हुए बोला तू मेरी हत्या क्यों करना चाहता है क्या तु भूल गया कि मैंने ही तुझे इस घड़े के बंधन से छुडाया है जीन बोला मुझे अच्छी तरह से पता है कि तूने ही इस घड़ा को खोला है लेकिन इस बात से तेरी जान नहीं बच सकती लेकिन मैं तुझे निर्ने करने का अधिकार दूँगा कि मैं किस प्रकार तुझे माड़ूं मचुवारी ने कहा तेरे हिड़े में जड़ा भी दया नहीं है मैंने देरा क्या भिगाड़ा है कि तू मुझे माड़ना चाहता है क्या मेरे इस एहसान का बदला तू इस प्रकार देना चाहता है अकारन ही मुझे माड़कर तुझे क्या मिलेगा जीन बोला नहीं मेरे आका आपको अकारन मैं नहीं माड़ रहा आपको माडने का क्या कारण है कृपया अब ध्यान लगा कर सुने फिर जीन बोला मैं उन जीनों में से हूँ जो नास्तिक थे सभी जीन बादसाह को इसवर का दूद मानते थे और उनकी आग्या का पालन किया करते थे लेकिन मैं और एक दूसरा जिन जिसका नाम साकर था बादसाह की आग्या का पालन नहीं किया करते थे एक दिन बादसाह बहुत कुस्सा हो गए और उन्होंने अपने मंतरी को आदेश दिया कि मुझे पकड़ कर सामने पेश किया जाए मंतरी ने मुझे पकड़ कर बादसाह के सामने खड़ा कर दिया बादसाह ने मुझे कहा कि आज से तु मेरी आग्या का पालन करेगा और जो मैं कहूंगा वही तु करेगा मैंने साफ इंकार कर दिया बादसाह ने इसकी सजा मुझे यह देगी मुझे एक घड़े में बंद करवा दिया और अभी मंतरीत करके सीसे का धकन उसके मुँपर जर दिया और अपनी मुहर लगा कर एक जिन को आग्या दिया कि इसे नदी में डाल दो इसलिए वह मुझे नदी में डाल गया उस समय मैंने प्रण किया कि सौ वर्षों के अंदर जो आदमी मुझे निकालेगा उसे मैं इतना धन दूँगा कि वह आज इवन सुख से रहेगा और मरने के बाद भी बहुत श्राधन उसके उत्रा अधिकारी के लिए बच जाएगा लेकिन उस अवधी में भी मुझे किसी ने नहीं निकाला फिर मैंने प्रण किया कि अगले सौ वर्षों के अंदर जो भी मुझे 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 करेगा उसे मैं सारे संसार का खजाना लाकर दूँगा फिर भी मुझे किसी ने नहीं निकाला फिर मैंने प्रण किया कि आगे आने वाले सौ वर्षों में जो मुझे इस घड़े से निकालेगा उसे मैं बहुत बड़ा बादसा बना दूँगा और हर रोज उसकी पास जाकर उसकी तीन इच्छाए पूरी करूँगा लेकिन जब इस तीसरी अवधी में भी किसी ने मुझे न निकाला तो मुझे बड़ा ग्रोधाया और उसी अवस्था में मैंने यह प्रण किया कि अब मुझे जो भी बाहर निकालेगा मैं उसे अत्यन्द कुरूरता पुरवक उसके बढान ले लूँगा हाँ उसके साथ इतना अवस्थे करूँगा कि वह जिस प्रकार मरना चाहेगा उसी प्रकार मारूँगा अब तूने इस प्रतिक्या के बाद ही मुझे निकाला है तो अब तू ही बता कि तुझे किस प्रकार मारूँ मच्चु वाड़ा यह सुनकर डर गया और सोचने लगा कि दुर भागे तो मेरे पीछे ही पड़ गया है जो मैं भलाई करके उसके बतले मृतु डंड पा रहा हूं वह गिरगिरा कर जिन से बोला भाई तुम अपनी प्रतिक्या भोल जाओ मेरे छोटे छोटे बच्चों पर दया करो यदि तुम्हारी समझ से मैंने कोई अपराद किया है तो भी मुझे छमा करो क्या तुमने सुना नहीं है कि जो दूसरों के अपराद छमा करता है इस वर उसकी अपराद छमा करता है जिन ने कहा यह बाते रहने दे मैं तुझे मारे बगैर नहीं रहूंगा तो सिर्फ बता दे कि किस प्रकार मरना चाहता है अब तो मचुवारा बहुत ही भैवित हो चुका था उसने देखा कि यह जिन तो उसे मारने का हट नहीं छोड़ रहा है वह मचुवारा अपनी बतनी और बच्चो को याद करके बहुत दुखी हो गया फिर उसने सोचा कि आखरी बार मैं पढ़्यास करके देखता हूं सायद यह मान जाए हे जिन राज मैंने तो तुम्हारे साथ इतनी भलाई की है तुम इसके बदले मुझ पर दया भी नहीं कर जिन बोला इसी भलाई के कारण तो तेरी जान जा रही है मचुवारे ने फिर कहा कितनी आश्चरे की बात है कि तुम मेरे इस उपकार के बदले प्रान लेने पर तुले हो यह कहावत सही है कि बुरों के साथ भलाई जो करता है उसे कूप अरिनाम ही मिलता है यह कहावत तुम चाहे कितने सवाल जबाब करो और चाहे जितनी कहावते कहो मैं तुम्हारी जान लेने के प्रण से नहीं हटने वाला मचुवारे ने अंत में अपनी रच्छा का एक उपाई सोचा उसने जिन से बोला अच्छा तो तुम मेरी जान लिये बगार नहीं मानोगे यदि भगवान की यही इच्छा है तो यही सही लेकिन मैं तुझे उसी पवित्र नाम की जिसे तुम्हारे बाद साहने मोहर पर खुदवाया था कशम दे कर कहता हूँ कि जब तक मैं अपने मरने का तरीका नहीं सोच लेता तब तक तुम मुझे एक प्रश्न का उत्तर दो जिन इतनी बड़ी कसम सुनकर कापने लगा उसने कहा पूछ क्या पूछना चाहता है मैं तेरी प्रश्न का उत्तर दूँगा मचवारे ने कहा मुझे तेरी किसी बात पर विश्वास नहीं होता तो इतना बड़ा और विसालकाय होकर इतनी छोटी सी घड़ा में कैसे समा गया त जिन ने बोला जिस पवित्र नाम की कसम तूने मुझे दिलाई है उसकी साक्षित देकर कहता हूं मैं उसी घड़े में था मचवारे ने फिर कहा मुझे तो विश्वास ही नहीं होता तू सच कहता है इस घड़े में तो तेरा एक पाउं भी नहीं आएगा तू पूड़ा का पूड़ा इसमें कैसे समा गया जिन ने कहा क्या मेरे इतनी बड़ी कसम खाने के बाद भी तुझे विश्वास नहीं होता मचवारा बोला तेरे कसम खाने से क्या होता है मैं तो तभी मानूंगा जब अपनी आखों से इस घड़े के अंदर तुम्हें देखूंगा और उस म पिर्वाद हुआ एक जगह पर इकठा होकर धीरे धीरे घड़े में जाने लगा जब बाहर धुएं का नामों निसान नहीं रहा तो घड़े के अंदर से जिन ने अवाज दी अब तो तुझे मालूम हुआ कि मैं जूट नहीं कह रहा था मैं इसी घड़े में बंद था केरी बाड़ी है अब तू गिर गिराएगा और मुझे से छमा मांगेगा या फिर मुझे बता अब तू मेरे हाथ से मरना चाहता है लेकिन मैं तुझे नहीं माड़ूंगा इसी नदी में डाल दूंगा और जो भी मचवाड़ा यहां नदी में जाल डालने आएगा उसे घड़े में एक बहुत ही दुष्ट जिन बंद है जिसे कभी मत निकालना यह सुनकर जिन बहुत घबड़ा गया उसने हाथ पाओ माड़े और कहने लगा मुझे निकालो मुझे इस घड़े से निकालो उससे गुस्सा तो बहुत आ रहा था उस मचवाड़े पर लेकिन फिर पड़ी हास तुम्हारे साथ किया अब मुझे निकाल दो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं करूंगा मचवाड़े ने हसकर कहा क्यों डे जिन जब तु इस घड़े से बाहर था तब तो बहुत बड़ा सक्विसाली बन रहा था अकर दिखा रहा था कि मैं तुझे मार दूंगा अब कैसा लग रहा है अब कैसे गिरीरा रहा है जिन बोला मेरे आका मुझे इस बार माफ कर दो आज के बाद ऐसी गलती नहीं करूंगा मचवाड़े ने कहा तु महा धूर्द है मैं तेरी बातों में नहीं आने वाला अब तु जीवन भर इसी घड़े में बंद रहेगा य तो आपको यह कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्षन में जरूर बताइएगा और अगर आप हमारी चैनल पे पहली वाड़ाएं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में अब तक के लिए थैंक्स वर बोजिंग इस वीडियो